भारतीय जनता पार्टी के जो विचार हैं उस विचार के तरह वो अपना काम करती है। भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर होने के बावजूद मजबूत लोगों के साथ पहले अलायंस करती है, उसके बाद उस मजबूत पार्टी को खा जाती है।
हम्म।
उसमें भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने पानी पी पी करके मदद किया है, जब तक जहाँ है वहाँ उनको मुबारक। हाँ, Congress पार्टी के अंदर भाजपा के लोग नहीं आ सकते हैं, जीवन भर यह तय है। कहा कि जनता दल यू कमज़ोर से कमज़ोर तरीन होती चली जाएगी।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, nitish kumar नौवीं बार तो मुख्यमंत्री बन गए थे, पर मंत्रिमंडल काफी लेट से विस्तार हुआ। तमाम लोग सवाल भी खड़े कर रहे थे। अब बात करने के हमारे साथ Congress के विधायक दल के नेता Shakeel Ahmad Khan है। देखिए, बीजेपी की ओर से मुस्लिम चेहरा को मंत्री नहीं बनाया गया, यादव को जगह नहीं दिया गया। क्या ये जानते हैं कि जो मुस्लिम वोटर है वो इंडिया गठबंधन के साथ है? आखिर मुस्लिम को क्यों दरकिनार किया गया? आखिर मुस्लिम को क्यों दरकिनार कर दिया गया?
ये प्रश्न आपको पूछना ही नहीं चाहिए था। भारतीय जनता पार्टी के हवाले से जो उनकी विचारधारा है, जो राजनीतिक उन्होंने व्यवस्था बनाई है, तो उन्होंने तो अपने किताबों में, अपने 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 विचारधाराओं में उनके बड़े बड़े आकाओं ने लिखा हुआ है कि किसको किसको तिरस्कारित करना है, कौन फर्स्ट ग्रेड सिटीज़न है, कौन सेकंड ग्रेड सिटीज़न है, उनकी किताबों में लिखा हुआ है उनके पूर्वजों के। तो इसलिए कोई उम्मीद भी नहीं की जा सकती और उम्मीद करना भी नहीं चाहिए।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी जिस तरह के विचार को फैला रही है देश में, तो उससे वो तो आपसी सामंजस्य की तमाम बिरादरियों में, तमाम धर्मावलंबियों में, तमाम तरह के लोगों में जैसा विभिन्नता है, उसके बीच में एका हो, वो तो उनके ए, काम में है नहीं, उनके विचार में है नहीं। यह विचार तो Congress पार्टी का है, या वो लोग जो आइन में यकीनन और पूरे तौर पर मुकम्मल तौर पर जो लोग यकीन करते हैं, उनका ये ध्येय है, उनकी ये रूह है कि समाज के हर वर्ग को पार्टी स्ट्रक्चर हो, सत्ता का स्ट्रक्चर हो, हर स्ट्रक्चर में रखना चाहिए और उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई उम्मीद भी नहीं कर की, की जाती उनसे।
हम्म।
ये सारी चीज़ें उनको मुबारक। और ये कोई सवाल है नहीं, ये सवाल तो सेटल हो चुका है।
हम्म।
जी।
यानी मुस्लिम आ, जो वोट बैंक है, बीजेपी के लोग जान गए कि हमारे साथ नहीं है, ये इंडिया गठबंधन के साथ है।
अरे शाहनवाज तड़प रहे हैं वहाँ, वहाँ नकवी साहब तड़प रहे हैं, एम जे अकबर को लेके आए थे, वो सब तड़प रहे हैं। ऐसी तो बड़े बड़े नाम थे ना, तो इसलिए उस पर चर्चा ही मत कीजिए।
हम्म।
चर्चा करने का क्या विषय? भारतीय जनता पार्टी के जो विचार हैं उस विचार की तरह वो अपना काम करती है।
हम्म। पर मंत्रिमंडल विस्तार हो गया, अब सीटों का बंटवारा होना है। एनडीए गठबंधन में कई घटक दल के लोग हैं, अब कहीं ना कहीं नाराज हैं। Pashupati Paras को देख लिया, चिराग को कहा जा रहा है कि पाँच सीट मिलेगा और Pashupati Paras को जीरो।
ये भारतीय जनता पार्टी अपने गठबंधन के साथ जो व्यवहार करती है वो पहले से जग जाहिर है। भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर होने के बावजूद मजबूत लोगों के साथ पहले अलायंस करती है, उसके बाद उस मजबूत पार्टी को खा जाती है।
हम्म।
जैसे कि भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर पार्टी थी bihar में, अब वो मजबूत पार्टी हो गई जनता दलियों के साथ अलायंस करते करते।
हम्म।
तो उनकी स्ट्रैटेजी और प्लानिंग को यह जो लोग हैं जो समाजवादी कहते हैं, ख़ासतौर वो जनता दल वो उस डिज़ाइन को समझते नहीं हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। तो भारतीय जनता पार्टी अपना पाँव फैलाती है।
जेडीयू के लोग भी खत्म हो जाएंगे
हाँ, तो कोई कोई फ्यूचर तो बचा नहीं ना उनका।
कैसे?
उसकी वजह एक तो वो कोई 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 ऑल इंडिया पार्टी नहीं है, दूसरा यह है कि व्यक्ति व्यक्तिगत पार्टी है और कोई सामूहिक पार्टी नहीं है, कोई सामूहिक सोच नहीं है, कभी इधर है कभी उधर है, कभी आगे है कभी पीछे है।
हम्म।
तो ऐसे लोग जो अस्थिरता का वातावरण रखते हैं, तो उसमें भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने पानी पी पी करके मदद किया है पिछले सत्रह अठारह सालों में।
हम्म।
तो जब भारतीय जनता पार्टी अपने को फैला ले लेगी तो जनता दलियों की उनको ज़रूरत क्या रहेगी? ये जनता दलियों को समझने की बात है।
पर इंडिया गठबंधन में कई जो घटक दल के लोग हैं असहज महसूस कर रहे हैं। बात करें Upendra Kushwaha की, Pashupati Paras की और Mukesh Sahani अभी किसी भी गठबंधन में नहीं, पर कह रहे हैं कि जो हमारी सोचेगा उसके लिए हम भी सोचेंगे। क्या इन लोगों के लिए इंडिया गठबंधन या फिर तेजस्वी और Congress का दरवाजा खुला हुआ है?
देखिए, गठबंधन नहीं नहीं, गठबंधन के दौर में कौन किसको कब छोड़ेगा, कौन किसको कब पकड़ेगा, कहना मुश्किल है, क्योंकि हर पार्टी का अपना एक अस्तित्व है, हर पार्टी के लोग हैं, हर पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
हम्म।
देखने वाली बात यह होती है कि जो सो कॉल्ड बड़ी पार्टियां होती हैं वो उस छोटी पार्टी को, सो कॉल्ड छो, छोटी पार्टी को, क्योंकि पार्टी तो बड़ी भी हो सकती हैं, तो उसको अपना एक दिल बड़ा रखना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है।
हम्म।
गठबंधन में ये हमेशा देखा जाता है कि जो बड़ी पार्टी बन जाती है, चाहे जिन कारण से भी बनी हो, वो फिर गठबंधन जब करती है तो जो छोटी छोटी पार्टियां होती हैं या उनके नज़रों में जो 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 कमज़ोर होती हैं उसको वो दबोच लेती हैं, और फिर फिर ऐसा सिचुएशन पैदा होता है कि फिर पार्टी अपने अस्तित्व को बचाने में लग, लगती है।
हम्म।
तो ऐसा ही होता है अलायंस की सियासत में, हमेशा हुआ और हर पार्टी में हुआ है।
नहीं, क्या आप वो लोग जो एनडीए गठबंधन से नाराज़ हैं, क्या आप लोगों से बात कर रहे हैं? क्या आप लोगों के साथ
नहीं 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 नहीं, कोई बातचीत नहीं।
क्या आना आएंगे तो आप लोग लेना चाहिएगा?
नहीं नहीं, कोई बातचीत नहीं। नहीं, ये तो बात कबल अज़ वक्त के सवाल का जवाब मैं कबल अज़ वक्त नहीं देता हूँ। वक्त से वक्त से पहले का जो प्रश्न है वो उसका वक्त से पहले नहीं देंगे।
नहीं, आ, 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 नहीं, क्योंकि Pashupati Paras ने इशारा कर दिया है कि अगर बीजेपी के लोग हम लोगों के लिए नहीं सोचेंगे तो हम लोग कहीं और भी जाएंगे।
वो कुछ भी करे भाई, वो कुछ भी सोचे, जब तक जहाँ है वहाँ उनको मुबारक। कब आएंगे, क्या आएंगे, कैसे आएंगे, क्या लेंगे, क्या देंगे, इस पर कोई चर्चा ही नहीं है।
नहीं, चिराग पासवान के लिए तो आप लोग कह रहे थे।
नहीं, चूंकि हम लोग तो आधार बेस देख रहे थे ना, Pashupati Paras भी तो पासवान जी के भाई है ना, और बड़ा अच्छी फैमिली का इनका पूरा ये रहा है, तो उस परिप्रेक्ष्य में हम कह रहे थे।
हम्म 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 चिराग पासवान अगर आते तो बात बन जाती, पर पारस जी के लिए यहाँ भी दरवाजा बंद है क्या?
हम्म। वो आ, आते आपने देखिए, आते तो क्या होता नहीं होता सवाल उसका नहीं है।
नहीं, पारस जी के लिए इंडिया गठबंधन का भी दरवाजा बंद है।
आते तो गठबंधन में या सियासत में किसी का दरवाज़ा बंद ही नहीं होता है।
हम्म
हाँ, Congress पार्टी के अंदर भाजपा के लोग नहीं आ सकते हैं, जीवन भर ये तय है।
कोई नेता आना चाहे तो
नेता अलग है, लेकिन भाजपा एज ए घाट, भारतीय जनता पार्टी एक विचार है, वो विचार विघटनकारी शक्तियों वाला विचार है जो समाज को तोड़ता है।
गठबंधन नहीं होगा। हम्म
समाज को जोड़ने के लिए कोई व्यक्ति आता है तो स्वागत रहता है।
पर अब जो पॉलिटिकल पंडित हैं उनका कहना है कि सम्राट चौधरी कहीं ना कहीं अब कमान कसना शुरू कर दिए हैं और पगड़ी नहीं खोले हैं। इसका मतलब समझ जाइए कि आगे क्या होने वाला है।
मैंने आपसे कहा कि जनता दल यू कमज़ोर से कमज़ोर तरीन होती चली जाएगी, उसके भविष्यवाणी कर रहा हूँ, उसके टुकड़े बहुत होंगे, उस दिल के टुकड़े कहाँ कहाँ होंगे, कहाँ कहाँ जाएंगे, अंदाज़ा नहीं।
हम्म
आप आगे आगे देखिए ना लोकसभा के बाद,
क्या Congress में भी आएंगे दिल के टुकड़े?
वो मुझे पता नहीं कहाँ कौन जाएगा, वो मुझे कुछ भी नहीं मालूम, लेकिन इतना मालूम है कि धारा उधर ही जा रही है,
तेजस्वी के साथ जाएंगे? हम्म किधर?
टूट की तरफ, बिखराव की तरफ। ज़्यादा दिन तक आप काट की हांडी को कब तक चलाएंगे?
हम्म अच्छा, लोकसभा के चुनाव होने हैं, आज चुनाव आयोग का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है।
हम्म।
Congress पार्टी क्या bihar में तैयारी कर ली है? कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे? क्या आप लोगों ने आला कमान को लेटर सौंप कर दिया?
ये सारी बातें हम लोगों ने अपने पार्टी को कह दी हैं और उस सवाल का भी कोई आपको डिटेल में हम जवाब नहीं देंगे, जानबूझ करके नहीं देंगे।
हम्म
और जब आएगा तो आपको आपको बता दिया जाएगा।
चलिए, Congress के विधायक दल के नेता Shakeel Ahmad Khan थे, क्या कुछ जानकारी दे रहे थे हमने आपको सुनवाया है। देखिए, Pashupati Paras हो, Mukesh Sahani हो, Upendra Kushwaha हो, तमाम लोगों को लेकर जब सवाल किया गया क्या कुछ जवाब दे रहे थे वो भी हमने सुनवाया। पर जब मंत्रिमंडल का विस्तार होता है उसमें मुस्लिम चेहरा यानी बीजेपी की ओर से मुस्लिम चेहरा को जगह नहीं मिला, पर nitish kumar जमा खान को मंत्री बनाए हैं। तमाम चीजों को लेकर सवाल कर रहे थे, क्या कुछ जवाब दिए आपने सुना। फिलहाल के लिए बने रहे लाइव के साथ, धन्यवाद।